हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका policy terms चैनल पर। आज हम star health insurance की family health optima policy के बारे में डिस्कस करेंगे। इस video को मैंने पांच सेगमेंट में डिवाइड किया हुआ है। पहले सेगमेंट में हम पॉलिसी के एडवांटेजेस को डिस्कस करेंगे। सेकंड सेगमेंट में पॉलिसी की टर्म्स को डिटेल में डिस्कस किया हुआ है। थर्ड सेगमेंट में पॉलिसी के जो भी डिसएडवांटेजेस हैं वो मैंने डिस्कस किए हैं। फोर्थ सेगमेंट में कुछ कंफ्यूजिंग टर्म्स जिनके ऊपर काफ़ी सारी ग्रीवेंसेज होते हैं और क्लेम्स भी रिजेक्ट हो जाते हैं, वो मैंने डिस्कस किए हैं। और फिफ्थ एंड लास्ट सेगमेंट में डिस्कस किया है कि क्या ये एक best health insurance policy है, आपको लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए। Star health insurance एक stand alone health insurance company है। मींस जनरल insurance सेक्टर में star health केवल health insurance सेगमेंट पर ही ऑपरेट करती है। star health का अपना इन हाउस क्लेम सेटलमेंट है। ये किसी भी थर्ड पार्टी एडमिनिस्ट्रेटर यानी कि टीपीए पर डिपेंड नहीं रहते। इनका जो हॉस्पिटल नेटवर्क है वो काफ़ी वाइड है। इवन स्मॉलर सिटीज़ में भी इनका हॉस्पिटल नेटवर्क है। तो आपको हॉस्पिटल में कैशलेस के लिए आपको एक हेडेक नहीं रहेगी। आप किसी भी सिटी में जाकर इनका कैशलेस नेटवर्क देख सकते हैं। इनकी पोर्टल पर जाकर भी इनका कैशलेस नेटवर्क आप चेक कर सकते हैं, जो कि काफ़ी वाइड है। अब डिस्कस करते हैं इस पर्टिकुलर पॉलिसी के एडवांटेजेस के ऊपर। जब भी आप health insurance policy purchase करते हैं तो आपको हेल्थ चेकअप करवाना पड़ सकता है। इस पॉलिसी में भी आपको मेडिकल स्क्रीनिंग करवानी पड़ सकती है दो कंडीशंस में। यदि आप पॉलिसी लेने से पहले ही डिक्लेयर करते हैं कोई एडवर्स मेडिकल हिस्ट्री या फिर आपकी एज 50 ईयर से ज़्यादा है, दोनों ही कंडीशन में यदि आपकी मेडिकल स्क्रीनिंग होती है तो उससे होने वाली जो भी कॉस्ट है वो कंपनी बियर करती है, आपको अपनी पॉकेट से कुछ नहीं देना पड़ता। दूसरा, यदि आप पाँच लाख या उससे ज़्यादा का सम इंश्योर्ड ऑप्ट करते हैं तो इस पॉलिसी में रूम रेंट के ऊपर कैपिंग नहीं है। मीन्स आपको सिंगल स्टैंडर्ड एसी रूम मिलता है, जो कि एक बहुत अच्छी कंडीशन है। थर्ड, ये पॉलिसी एयर एम्बुलेंस की फैसिलिटी भी प्रोवाइड करती है, हालांकि इसकी कुछ कंडीशंस हैं जो मैंने बाद के सेगमेंट में डिस्कस किया हुआ है। फोर्थ, यदि आप किसी भी पॉलिसी पीरियड में आपका कोई क्लेम नहीं होता है तो आपको एक मिनिमम हेल्थ चेकअप की की कॉस्ट आपको कंपनी बियर करती है, जो कि 750 से 3500 तक है, डिपेंडिंग अपॉन कि आपने क्या सम इंश्योर्ड ऑप्ट किया हुआ है। Fertility treatment ART assisted reproductive technology भी इस पॉलिसी में कवर्ड है, हालांकि इसके लिए 36 मंथ का वेटिंग पीरियड है। सम इंश्योर्ड यानी कि कवर लिमिट एग्जॉस्ट हो जाने की कंडीशंस में ये पॉलिसी आपको सम इंश्योर्ड रिस्टोर करने की या रिचार्ज करने की फैसिलिटी भी प्रोवाइड करती है। इसके अलावा हर क्लेम फ्री ईयर पर आपको बोनस मिलता है, जिसके परिणाम स्वरूप आपका जो कवर है उसकी लिमिट बढ़ जाती है।
पहले साल में यदि आपका क्लेम नहीं होता है तो सेकंड रिन्यूअल पर आपके सॉरी फर्स्ट रिन्यूअल पर आपका कवर 25% तक बढ़ जाएगा, यानी कि आपकी यदि 5 लाख की पॉलिसी है तो वो 6,25,000 की पॉलिसी हो जाएगी सेम प्रीमियम पेमेंट पर। उसके बाद इसमें काफ़ी सारी मॉडर्न ट्रीटमेंट जैसे कि robotics, robotic surgery, monoclonal antibodies etcetera भी इसमें कवर्ड हैं, ये पे करती है उनके लिए भी। लास्ट पॉइंट है कि इस पॉलिसी में कोई भी कोपे नहीं है। कोपे केवल एक ही कंडीशन में है, यदि आप पॉलिसी को 61 ईयर के बाद परचेज करते हैं तो बेस्ट है कि आप इस पॉलिसी को 61 ईयर से पहले ही परचेज करें ताकि आपको किसी भी क्लेम में कोई भी कोपे ना देना पड़े। दोस्तों अब आते हैं सेकंड सेगमेंट पर, जहां पर मैंने पॉलिसी की हर एक टर्म को डिटेल में डिस्कस किया है। सबसे पहले देखते हैं कि पॉलिसी को कौन परचेज कर सकता है। कोई भी जिसकी एज 18 से 65 ईयर्स तक है इस पॉलिसी को परचेज कर सकता है। 65 ईयर के बाद ये पॉलिसी लाइफ लॉन्ग रिन्यूअल की फैसिलिटी देती है। पॉलिसी में जो फैमिली की डेफिनेशन है वो husband, spouse and 3 dependent children है, यानी यदि आपको पेरेंट्स के लिए पॉलिसी लेनी है तो आपको एक सेपरेट पॉलिसी लेनी पड़ेगी, पेरेंट्स इस पॉलिसी में कवर नहीं हो सकते। उसके बाद हम सम इंश्योर्ड देख लेते हैं। पॉलिसी 1 लाख से 25 लाख तक का कवर प्रोवाइड करती है, जो कि काफ़ी सफिशिएंट है। थर्ड, पॉलिसी लेने से पहले जैसा मैंने बताया कि आपको एक मेडिकल स्क्रीनिंग की रिक्वायरमेंट हो सकती है, जो कि दो ही कंडीशंस में है, यदि आपकी एज 50 से अबव है या फिर आपकी कोई एडवर्स मेडिकल हिस्ट्री है जो कि आपने प्रपोजल फॉर्म में डिक्लेयर किया है तो। उसके बाद हम पॉलिसी के दूसरे बेनिफिट्स की तरफ भी नज़र डाल लेते हैं। हालांकि मैं आपको बता दूं कि इस पॉलिसी में जो मैक्सिमम बेनिफिट्स हैं वो आपको 5 लाख या उससे ज़्यादा के सम इंश्योर्ड पर ही मिलते हैं। कुछ बेनिफिट्स आपको 3 लाख एंड 4 लाख के सम इंश्योर्ड पर भी मिलते हैं, लेकिन सबसे कम बेनिफिट्स 1 लाख और 2 लाख के सम इंश्योर्ड पर हैं। तो जो इस पॉलिसी का बेस्ट सम इंश्योर्ड ऑप्शन है वो 5 लाख ही है। अब देखते हैं कि रूम रेंट पर क्या है। ये पॉलिसी आपको 1 लाख और 2 लाख के कवर पर 2000 रुपये पर डे के हिसाब से और 3 लाख और 4 लाख के कवर पर 5000 रुपये पर डे के हिसाब से रूम रेंट प्रोवाइड करती है। हालांकि 5 लाख एंड उससे ऊपर के सम इंश्योर्ड पर 25 लाख तक ये policy single standard AC room provide करती है, जो कि इस पॉलिसी का एक की एक बेस्ट कंडीशन मैं कहूँगा, क्योंकि इस पर कोई रूम रेंट कैपिंग नहीं है। इसके अलावा policy surgeon, anaesthetist, medical practitioner, consultant, specialist की फ़ी वगैरह प्रोवाइड करती है। इसके अलावा हॉस्पिटलाइजेशन के जो भी आपके एक्सपेंसेस होते हैं, डायग्नोस्टिक्स के ऊपर या इन्वेस्टिगेशंस के ऊपर जो भी आपके एक्सपेंसेस होते हैं वो ये पॉलिसी आपको कवर करती है।
पॉलिसी में एंबुलेंस की फैसिलिटी भी है, यदि सिंगल हॉस्पिटलाइजेशन में जो कि सेवन फिफ्टी रुपीज़ तक लिमिटेड है और एक पॉलिसी पीरियड में जो कि फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ तक ही लिमिटेड है। ये पॉलिसी एयर एम्बुलेंस एक्सपेंसेस को भी कवर करती है जो कि टेन परसेंट ऑफ कवर लिमिट या सम इंश्योर्ड तक ही लिमिटेड है। यानी आप यदि पच्चीस लाख का सम इंश्योर्ड ऑप्ट करते हैं तो पॉलिसी आपको टू पॉइंट फाइव लाख का एम्बुलेंस एक्सपेंस दे सकती है यदि लाइफ थ्रेटनिंग इमरजेंसी है या फिर उस पर्टिकुलर लोकेशन पर मेडिकल फैसिलिटीज़ अवेलेबल नहीं है तो। Policy pre hospitalisation and post hospitalisation expenses भी बियर करती है, प्री हॉस्पिटलाइजेशन सिक्सटी डेज़ तक और पोस्ट हॉस्पिटलाइजेशन नाइन्टी डेज़ तक। यानी यदि कोई इंश्योर्ड हॉस्पिटलाइज है किसी पर्टिकुलर डिजीज़ के लिए तो डे ऑफ हॉस्पिटलाइजेशन से पहले के साठ दिन तक जो भी उसके एक्सपेंसेस हुए हैं, कंसल्टेंट फीस पर, डायग्नोस्टिक्स पर, मेडिसिन्स पर, या कोई भी हो, कोई भी उस डिजीज़ से रिलेटेड एक्सपेंसेस हुए हैं तो कंपनी वो बियर करती है। सेम पोस्ट हॉस्पिटलाइजेशन के केस में डेट ऑफ डिस्चार्ज से लेकर नेक्स्ट नाइन्टी डेज़ तक जो भी एक्सपेंसेस हुए हैं वो कंपनी पे करती है। नेक्स्ट है कि पॉलिसी में डोमिसिलरी हॉस्पिटलाइजेशन भी कवर है। यदि किसी को कोई मेडिकल ट्रीटमेंट की रिक्वायरमेंट है और वो ट्रीटमेंट तीन दिन से ज़्यादा एक्सीड कर सकती है और कोई दो पर्टिकुलर कंडीशन है कि या तो पेशेंट को आप हॉस्पिटल में मूव नहीं कर सकते, उसकी हालत ऐसी है कि वो हॉस्पिटल ले जाने लायक नहीं है, या दूसरा कोई केस है कि जिसमें हॉस्पिटल के अंदर बेड अवेलेबल ही नहीं है, जैसा कि आप देख सकते हैं कोविड के टाइम पे ऐसी सिचुएशन थी, तो उन दो पर्टिकुलर केसेस में कंपनी आपकी डोमिसिलरी घर पर जो भी आप ट्रीटमेंट लेते हैं, जो भी आपके एक्सपेंसेस होते हैं, कंपनी उनको बियर करती है। हालांकि इसके कुछ डिजीज़ हैं जो इसमें कवर्ड नहीं होते हैं। उसके बाद हम आते हैं ऑर्गन डोनर एक्सपेंसेस के ऊपर। यदि इंश्योर्ड पर्सन को डोनर, यदि इंश्योर्ड पर्सन को ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन की रिक्वायरमेंट है तो ये पॉलिसी दस परसेंट कवर लिमिट का दस परसेंट तक एक्सपेंसेस बियर करती है या फिर मैक्सिमम एक लाख रुपए तक। हालांकि इसमें जो डोनर है, जो ऑर्गन डोनर है, उसकी स्क्रीनिंग या उसके डोनेशन के बाद जो भी उसको कॉम्प्लिकेशंस होती हैं वो कवर्ड नहीं होती हैं। हेल्थ चेकअप के बारे में मैंने पहले ही डिस्कस किया है कि कोई भी क्लेम फ्री ईयर हो जाता है तो नेक्स्ट ईयर ये पॉलिसी आपको सेवन फिफ्टी से थ्री थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड तक आपको हेल्थ चेकअप के एक्सपेंसेस देती है, डिपेंडिंग अपॉन कि आप क्या सम इंश्योर्ड आपने ऑप्ट किया। ये पॉलिसी न्यू बोर्न बेबी को सिक्सटीन्थ डे से कवर करती है। हालांकि जो इसका कवरेज है वो टेन परसेंट ऑफ सम इंश्योर्ड, यानी कि जो भी आपने कवर ऑप्ट किया उसका टेन परसेंट या फिर मैक्सिमम फिफ्टी थाउजेंड तक ही लिमिटेड है।
इसमें एक कंडीशन है कि जो न्यू बोर्न बेबी मदर है वो पॉलिसी में कवर्ड होनी चाहिए। उसके बाद यदि किसी इमरजेंसी कंडीशन में कोई मेडिकल इवैक्यूएशन की रिक्वायरमेंट हो जाती है, मींस आपको एक हॉस्पिटल से दूसरे हॉस्पिटल में ले जाने की यदि रिक्वायरमेंट होती है लाइफ थ्रेटनिंग केसेस में, और यदि उस हॉस्पिटल में फैसिलिटी अवेलेबल नहीं है तो, तो उस केस में पॉलिसी आपकी मेडिकल इवैक्यूएशन से होने वाले खर्चे को भी वहन करती है, जो कि पाँच से दस हज़ार रुपये तक ही लिमिटेड है। इसके अलावा कंपेसनेट ट्रैवल, यदि कोई इंश्योर्ड किसी ऐसी लोकेशन पर किसी लाइफ थ्रेटनिंग डिजीज़ की वजह से एडमिटेड है और जहां पर उसके कोई भी फैमिली मेम्बर नहीं है, तो उस केस में ये पॉलिसी किसी एक फैमिली मेम्बर को उस हॉस्पिटल तक होने वाली विजिट में होने वाले एक्सपेंसेस के फाइव थाउजेंड रुपीज़ तक पे करती है। पॉलिसी में कंडीशन है कि यदि आप star health के प्रेफर्ड हॉस्पिटल में एडमिशन लेते हैं, यानी कि यदि किसी को हॉस्पिटलाइजेशन की रिक्वायरमेंट है और वो star health से कंसल्ट करता है कि उसको किस हॉस्पिटल में एडमिट होना है और उनके बताए हुए हॉस्पिटल में वो एडमिट होता है, तो उस केस में company one percent of sum insured या फिर मैक्सिमम फाइव थाउजेंड तक लमसम पेमेंट करती है। इसके अलावा यदि, यदि पॉलिसी में आप सिंगल स्टैंडर्ड एसी रूम के लिए आप कवर्ड हैं और आप फिर भी आप कोई शेयर्ड अकोमोडेशन यानी कि कोई प्राइवेट शेयरिंग रूम आप लेते हैं हॉस्पिटल में, तो कंपनी आपको एट हंड्रेड से वन थाउजेंड पर डे के हिसाब से पे करती है। पॉलिसी में आयुष ट्रीटमेंट भी कवर्ड है, यानी आयुर्वेदा, यूनान, यूनानी, Siddha, homeopathy system of medicine इस पॉलिसी में कवर्ड है यदि आप गवर्नमेंट हॉस्पिटल में ट्रीटमेंट लेते हैं। इसकी लिमिट हालांकि टेन थाउजेंड से ट्वेंटी थाउजेंड तक डिपेंडिंग अपॉन कि आपने क्या सम इंश्योर्ड ऑप्ट किया है। इसके अलावा पॉलिसी में आप सेकंड मेडिकल ओपिनियन भी ले सकते हैं। मीन्स आपको लग रहा है कि आपने जहाँ से ट्रीटमेंट लिया है या जहाँ से भी आपने मेडिकल कंसल्टेशन ली है वो उससे आप सेटिस्फाइड नहीं हैं, तो आप सेकंड मेडिकल ओपिनियन भी ले सकते हैं, वो भी इसमें कवर्ड होगी। उसके अलावा जैसे मैंने पहले भी इसके एडवांटेज में डिस्कस किया है कि पॉलिसी में असिस्टेड रिप्रोडक्शन ट्रीटमेंट ए आर टी जो कि एक फर्टिलिटी ट्रीटमेंट है वो भी कवर्ड है। इसका वेटिंग पीरियड जो है वो थर्टी सिक्स मंथ है। ये पाँच लाख के कवर से ही स्टार्ट होती है और पाँच लाख का यदि आप सम इंश्योर्ड ऑप्ट करते हैं तो पॉलिसी आपको एक लाख रुपए तक के ट्रीटमेंट के एक्सपेंसेस देती है। और यदि आप दस लाख या इससे ऊपर का कवर लेते हैं तो मैक्सिमम आपको दो लाख रुपए तक मिल सकते हैं। इस ट्रीटमेंट के लिए आपको इन पेशेंट हॉस्पिटलाइजेशन की रिक्वायरमेंट नहीं है। हालांकि हस्बैंड एंड वाइफ दोनों ही उस पॉलिसी में कवर होने चाहिए और इस ट्रीटमेंट में आपको जो भी pre and post hospitalisation expenses होते हैं वो भी आपको कवर्ड नहीं होंगे। इसके अलावा ये जो कंडीशन है ये केवल फर्स्ट बेबी के लिए ही है, सेकंड बेबी के लिए यदि आप इसको ऑप्ट करते हैं तो वो इसमें पेबल नहीं है। Automatic restoration of basic sum insured, जो भी आपने सम इंश्योर्ड यानी कि जो भी आपने कवर लिमिट ऑप्ट की है और वो उस पॉलिसी पीरियड में एग्जॉस्ट हो जाती है तो पॉलिसी आपको एक प्रीमियम पे करने के बाद आपको ये फैसिलिटी प्रोवाइड करती है जिसमें आपका जो सम इंश्योर्ड है वो दोबारा से रिस्टोर हो जाता है। ये रिस्टोर फैसिलिटी थ्री टाइम्स तक अवेलेबल है। हालांकि जिस डिजीज़ के लिए आपने क्लेम किया था वो डिजीज़ बाद में उस सम इंश्योर्ड में जो भी रिस्टोर किया है वो बाद में उसमें कवर नहीं होगा। इसके अलावा पॉलिसी में रिचार्ज बेनिफिट भी अवेलेबल है जो कि सेवेंटी फाइव थाउजेंड से वन पॉइंट फाइव लाख तक का कवर है, वो डिपेंडिंग अपॉन आपने कौन सा सम इंश्योर्ड ऑप्ट किया है। रिचार्ज बेनिफिट में ये है कि आप मान लीजिए किसी डिजीज़ के लिए हॉस्पिटलाइज हैं और आपका सम इंश्योर्ड एग्जॉस्ट हो जाता है, तो आपने यदि ये कंडीशन ऑप्ट की हुई है, इसके लिए आपने प्रीमियम दिया हुआ है, तो आपको पॉलिसी आपके कुछ सम इंश्योर्ड जो सेवेंटी फाइव थाउजेंड से वन पॉइंट फाइव लाख तक आपका रिस्टोर कर देती है। इस केस में आपका वो डिजीज़ भी कवर है जिसमें आपने क्लेम लिया हुआ है। हालांकि जो रिस्टोरेशन वाली कंडीशन जो मैंने पहले डिस्कस की थी उस कंडीशन में वो डिजीज़ कवर नहीं है जिसमें आपने क्लेम लिया है। इसके बाद हम आते हैं कि रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट के केस में इसमें एक एडिशनल सम इंश्योर्ड मिलता है जो कि twenty five percent of basic sum insured का है। मान लीजिए पाँच लाख की पॉलिसी है और रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट के केस में आपको जो टोटल लमसम पेमेंट मिलेगी वो सिक्स पॉइंट टू फाइव लाख रुपीस मिलेगी। हालांकि इसकी कुछ कंडीशंस हैं कि आप यदि राइड कर रहे हैं, मोटरसाइकिल राइड कर रहे हैं या पिलियन राइडर हैं, तो आपको रिक्वायर्ड है कि आपके पास हेलमेट हो, आपने हेलमेट वियर किया हुआ हो, और ये पॉलिसी में एक ही बार मिलता है। लेकिन इसमें एक, इस टर्म में एक कैच है कि ये जो आपको फैसिलिटी मिलती है ये तब मिलती है यदि आपका बेसिक सम इंश्योर्ड आपका एग्जॉस्ट हो चुका है। तो पॉलिसी में हर क्लेम फ्री ईयर के लिए आपको एक बोनस मिलता है। उस बोनस में होता क्या है कि आपका जो सम इंश्योर्ड का जो कवर है जो आपका वो बढ़ जाता है। यदि आपने पॉलिसी ली है फर्स्ट ईयर, फर्स्ट ईयर में आपका कोई क्लेम नहीं है, तो सेकेंड ईयर में जो आपकी लिमिट है, जो कवर लिमिट है, वो ट्वेंटी फाइव परसेंट एनहांस हो जाएगी। मान लीजिए आपके पास पाँच लाख का कवर है, फर्स्ट ईयर आपका कोई क्लेम नहीं हुआ तो सेकेंड ईयर जो सेम प्रीमियम पेमेंट पे आपको 6.25 लाख का कवर आपका हो जाएगा और उसके बाद सब्सिक्वेंट रिन्यूअल्स में जो एनहांसमेंट होगा वो 10 परसेंट ईच ईयर होगा for each claim free year. Policy में मॉडर्न ट्रीटमेंट्स जैसे balloon sinuplasty, deep brain stimulation, oral chemotherapy, intravitreal injection, robotic surgery etcetera सभी कवर्ड हैं। उसके अलावा पॉलिसी में कोई को पेमेंट नहीं है यदि आप पॉलिसी को 61 ईयर एज से पहले परचेज़ कर लेते हैं तो। यदि आप पॉलिसी 61 ईयर के बाद परचेज़ करते हैं तो आपको हर क्लेम के लिए 20 परसेंट ऑफ क्लेम अमाउंट आपको पे करना पड़ेगा। तो बेस्ट है कि आप पॉलिसी को यंग एज में ही परचेज़ कर लें। पॉलिसी में कुछ वेटिंग पीरियड्स हैं, जैसे प्री एग्जिस्टिंग डिजीज़ के लिए 48 मंथ्स का वेटिंग पीरियड है। जो भी डिजीज़ आपने डिक्लेयर किए हुए हैं वो सभी डिजीज़ 48 मंथ्स के कॉन्टीन्यूस रिन्यूअल के बाद कवर हो जाते हैं। कुछ स्पेसिफिक डिजीज़ जैसे कैटरेक्ट दो साल के वेटिंग पीरियड के बाद ही कवर हो जाते हैं। पॉलिसी में एक इनबिल्ट थर्टी डेज़ का वेटिंग पीरियड है, यानी कि जब आप फर्स्ट पॉलिसी परचेज़ करते हैं तो उस टाइम पे फर्स्ट थर्टी डेज़ में यदि आपको कोई डिजीज़ या इलनेस हो जाती है तो वो इस पॉलिसी में कवर्ड नहीं है। हालांकि एक्सीडेंट इसका एक एक्सक्लूजन है, यानी कि यदि एक्सीडेंट के केस में हॉस्पिटलाइजेशन होती है तो वो कवर्ड है। ये थर्टी डेज़ का वेटिंग पीरियड केवल फर्स्ट पॉलिसी परचेज पर ही एप्लीकेबल है। उसके बाद आप जब पॉलिसी रिन्यू करते हैं तो ये उसके बाद नहीं लगता है। पॉलिसी में एक मोरेटोरियम पीरियड क्लॉज भी है, जिसके अंतर्गत यदि आप पॉलिसी परचेज़ करते हैं और आठ साल तक लगातार पॉलिसी को रिन्यू करवाते हैं तो उसके बाद आपके जो क्लेम्स हैं वो फ्रॉड या किसी परमानेंट एक्सक्लूजन्स जो कि पॉलिसी के अंदर मेंशन्ड हैं उन्हीं के बेस पर ही वो क्लेम आपके डिनाई किए जा सकते हैं। अदरवाइज़ आपके क्लेम को डिनाई कंपनी नहीं कर सकती है। इसके अलावा पॉलिसी में प्रीमियम इंस्टॉलमेंट फैसिलिटी भी अवेलेबल है। जो इंस्टॉलमेंट फैसिलिटी है वो मंथली, क्वार्टरली, हाफ ईयरली है। इसमें जो प्रीमियम पेमेंट है इंस्टॉलमेंट में, वो उसमें आपको सात सेवन डेज़ का आपको ग्रेस पीरियड मिलता है। हालांकि यदि आप सात दिन तक आप प्रीमियम यदि आप नहीं देते हैं कंपनी को तो उस सात दिन तक आपको कवर नहीं मिलता है उस पीरियड तक। पॉलिसी में फ्री लुक पीरियड भी है, मीन्स यदि आपने पॉलिसी परचेज़ कर ली और आपको लग रहा है कि पॉलिसी के जो टर्म्स हैं वो आपको सेटिस्फाई नहीं कर रही हैं, आप पॉलिसी से सेटिस्फाइड नहीं हैं, तो आप विद इन फिफ्टीन डेज़ आप पॉलिसी को रिटर्न कर सकते हैं यदि आपने उसमें कोई क्लेम नहीं लिया है तो।
उस केस में आपसे एक मिनिमम जो भी स्टैम्प ड्यूटी चार्जेस होते हैं वो कंपनी डिडक्ट करती है और आपको प्रीमियम रिफंड कर देती है। प्रीमियम में सॉरी पॉलिसी में एक डिस्क्लोजर ऑफ इंफॉर्मेशन नॉर्म भी है। हम जनरली जब पॉलिसी परचेज करते हैं तो हम ऐसी कंडीशंस को हम इग्नोर कर देते हैं, हालांकि ये बहुत इंपॉर्टेंट कंडीशंस हैं। इसके अंतर्गत यदि आप कोई फैक्ट को मिस रिप्रेजेंट करते हैं या उसको डिस्क्राइब गलत करते हैं या आप उसको डिस्क्लोज नहीं करते हैं तो उस कंडीशन में आपकी जो पॉलिसी है वो वॉइड यानी कि पॉलिसी कैंसिल मानी जाती है और कंपनी उस कंडीशन में आपकी पॉलिसी को उसी टाइम कैंसिल करके आपको हो सकता है कि आपके प्रीमियम को रिफ़ंड कर दे या फिर रिफ़ंड ना भी करे, वो डिपेंड करता है कंपनी के ऊपर। यदि आप पॉलिसी star health के ऑनलाइन पोर्टल से आप परचेज़ करते हैं तो आपको पॉलिसी परचेज पर आपको पाँच परसेंट डिस्काउंट मिलता है। तो मैंने जो इस पॉलिसी में जो मेन मेन टर्म्स हैं वो मैंने डिटेल में डिस्कस कर लिए हैं। इसके अलावा यदि आपको और किसी टर्म में कोई कंफ्यूजन है तो प्लीज़ आप कमेंट में डालिए, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर करूँगा। इसके अलावा हम अब नेक्स्ट सेगमेंट में डिस्कस करेंगे कि पॉलिसी के क्या डिसएडवांटेजेस हैं और क्या कंफ्यूजिंग टर्म्स हैं। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले मेरी रिक्वेस्ट है, यदि आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। चलिए अब हम डिस्कस करते हैं कि पॉलिसी के क्या डिसएडवांटेजेस हैं। पॉलिसी में यदि आप पेरेंट्स को कवर करना चाहते हैं तो आप कवर नहीं कर सकते, आपको पेरेंट्स के लिए एक सेपरेट पॉलिसी परचेज करनी पड़ेगी, क्योंकि जो इसमें फैमिली की डेफिनेशन है उसमें पेरेंट्स नहीं हैं, उसमें husband, spouse and three dependent children covered हैं। उसके बाद पॉलिसी हालांकि आपको एक बोनस देती है, यदि आप क्लेम फ्री ईयर रहता है आपका, मीन्स आप क्लेम नहीं लेते हैं पर्टिकुलर ईयर में, तो आपका सम इंश्योर्ड यानी कि आपकी कवर लिमिट है वो सेकंड पॉलिसी में आपकी 25% और उसके बाद 10% पर ईयर इन एनहांस होती है। लेकिन यदि आप किसी बाद के साल में आपका क्लेम आ जाता है तो उसके बाद उसी रेट से आपका बोनस डिक्लाइन होना स्टार्ट हो जाता है, यानी कि आप दोबारा से बेस सम इंश्योर्ड जो आपने शुरू में ऑप्ट किया था आप दोबारा से धीरे धीरे आप वहीं चले जाएंगे यदि आप कंटिन्यूसली उसमें क्लेम करते हैं तो। थर्ड है कि रोड ट्रैफिक रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट के केस में जो भी एक एनहांसमेंट मिलती है 25% ऑफ सम इंश्योर्ड की, वो तब मिलती है यदि आपकी का जो बेसिक सम इंश्योर्ड है वो एग्जॉस्ट हो चुका है तो। फोर्थ है, इसमें जो एज ग्रुप है प्रीमियम कैलकुलेशन के लिए जो फर्स्ट स्लैब है वो जीरो से थर्टी फाइव तक है। हालांकि दूसरी इंश्योरेंस कंपनी में जो प्रीमियम कैलकुलेशन में जो एज स्लैब्स हैं वो जीरो से ट्वेंटी ईयर्स तक भी हैं। मीन्स कि जो जो पॉलिसी में आप जो चिल्ड्रन कवर करते हैं उनके लिए भी जो प्रीमियम है वो थोड़ा सा हायर साइड में है। तो ये मुझे जो एज स्लैब है वो इनका मुझे ठीक नहीं लगा। उसके अलावा पॉलिसी में सम इंश्योर्ड एक लाख से पच्चीस लाख तक है, लेकिन मैटरनिटी कवर नहीं है। सेम insurance policy आप यदि दूसरी कंपनीज़ की देखेंगे तो आपको इतने बड़े कवर का यदि आप कवरेज लेते हैं, ट्वेंटी लाख या ट्वेंटी फाइव लाख का कवर लेते हैं, तो वो आपको मैटरनिटी कवर भी प्रोवाइड कर देते हैं, जो कि इस पॉलिसी में नहीं है। दोस्तों, मान लीजिए आपके पास पाँच लाख सम इंश्योर्ड की आपके पास पॉलिसी है, मान मीन्स आपके पास जो पॉलिसी है उसका जो कवर लिमिट है वो पाँच लाख है और आपको लगता है कि ये कवर आपका सफिशिएंट नहीं है, लेकिन उसी साल आपकी पॉलिसी में कोई क्लेम आ जाता है और आपको लगता है कि नेक्स्ट ईयर आपको ये सम इंश्योर्ड आपको टेन लाख करना है, तो उस कंडीशन में जो डिस्क्रिशन है ना, जो सम इंश्योर्ड को बढ़ाने की या कवर को बढ़ाने की जो डिस्क्रिशन है वो आपके पास नहीं है, वो डिस्क्रिश डिस्क्रिशन है वो star health के पास है। मीन्स यदि वो चाहें तो आपका कवर बढ़ाएंगे और चाहेंगे तो आपका कवर नहीं बढ़ाएंगे। मीन्स यदि उनको आपको लगता है कि आप कॉन्टीन्यूसली आपकी पॉलिसी में क्लेम आ रहे हैं तो वो जो आपके रिन्यूअल के टाइम पे यदि आप उनके पास जाते हैं तो वो आपको डिनाई कर सकते हैं, वो आपका कवर उतना ही रखेंगे, हालांकि वो रिड्यूस नहीं कर सकते, बट एनहांसमेंट को लेकर जो डिस्क्रिशन है वो इंश्योर्ड के पास ना होकर वो कंपनी के पास है, जो कि एक मुझे अच्छा पॉइंट नहीं लगा। उसके बाद जो मेजोरिटी ऑफ बेनिफिट्स हैं इस पॉलिसी में, ninety percent benefit I will say, वो पाँच लाख या उससे ऊपर के कवर में है। यदि आप इससे नीचे का कवर ऑप्ट करते हैं तो जो बेनिफिट्स हैं वो काफ़ी रिस्ट्रिक्ट हो जाते हैं। इसके अलावा दूसरी पॉलिसीज़ अटेंडेंट अलाउंस भी देती है जो कि इस पॉलिसी में कवर्ड नहीं है, हालांकि हम इसको इग्नोर भी कर सकते हैं। I R D A ने नई गाइडलाइंस दी हैं जिसमें मेंटल इलनेस इलनेस और एड्स भी कवर्ड है, लेकिन मुझे ये दोनों की दोनों कवरेज इस पॉलिसी में कहीं पर भी नज़र नहीं आई, इसलिए मैंने इसको डिसएडवांटेज में ऐड किया है। तो इस पॉलिसी में यदि आपको लगता है कि आप इन डिसएडवांटेज के साथ आपको कोई इश्यू नहीं है तो मैं कहूँगा कि ये this is a balanced policy और एक अच्छी पॉलिसी है। इसके बाद नेक्स्ट सेगमेंट में हम डिस्कस करेंगे वो टर्म्स जहाँ पे कुछ कन्फ्यूज़न है और जहाँ पे कुछ क्लेम रिजेक्शंस भी होते हैं। सबसे पहले है proportional deduction in case of room rent. यदि आपके पास दो लाख या फिर एक लाख सम इंश्योर्ड की पॉलिसी है तो आपके रूम रेंट की जो लिमिट है वो है टू थाउजेंड पर डे। लेकिन आप किसी हॉस्पिटल में जाते हैं जहाँ पर आपको आप देखते हैं कि वहाँ पर टू थाउजेंड का कोई रूम ही अवेलेबल नहीं है और वहाँ पर जाकर आप ट्रीटमेंट ले लेते हैं, वहाँ पर जो रूम की कॉस्ट है वो फोर थाउजेंड पर डे है। आपने जो ट्रीटमेंट वहाँ पर लिया, उसके बाद जो आप क्लेम के डॉक्यूमेंट्स आप कंपनी में देते हैं, star health को देते हैं, तो वो क्या करते हैं कि उस क्लेम की अमाउंट को ऑलमोस्ट हाफ कर देते हैं। ऐसा क्यों होता है कि जब आपका जो लिमिट है रूम रेंट की, यदि आप उससे बड़े रूम में जाके आप एडमिट हो जाते हैं तो आपके जो एडमिसिबल क्लेम के एक्सपेंसेस हैं, जो क्लेम एक्सपेंसेस है एडमिसिबल, वो उसी प्रपोर्शन में फिर कंपनी आपके रिड्यूस कर देती है। तो इसलिए आपको जो क्लेम पे होता है वो फिफ्टी परसेंट ही होगा। वो आपने रूम बड़ा लिया, उसमें आपने गलती करी, तो वहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि जो आपकी लिमिट है ना, यदि आपकी पॉलिसी पाँच लाख से नीचे की है और आप इस केस में आपकी रूम रेंट की एक कैपिंग है, आपको ध्यान रखना है कि आप जहाँ पे एडमिट होंगे हॉस्पिटल में, यदि आप अनफॉर्चुनेटली आपको किसी डिजीज़ या इलनेस की वजह से होना पड़ जाए तो आपको अपनी रूम रेंट की जो लिमिट है उसी लिमिट में ही एडमिट होना है। यदि आप बड़े उसमें जाएंगे तो आपको प्रोपोर्शनली फिर आपका क्लेम रिड्यूस हो जाएगा। सेकंड जो आता है वो है कि रीजनेबल एंड कस्टमरी चार्जेस। आप एक सेम सिटी में हैं और सेम सिटी में आप एक हॉस्पिटल में जाते हैं जो दोनों दो हॉस्पिटल हैं, मान लीजिए वो दोनों के दोनों हॉस्पिटल थर्टी बेडेड हैं। अब आप एक थर्टी बेडेड हॉस्पिटल में गए जो कि star health के नेटवर्क पे नहीं है, वहाँ पर जाकर आपने कैटरेक्ट का ट्रीटमेंट लिया और उस हॉस्पिटल ने आपके फोर्टी थाउजेंड का बिल बना दिया। लेकिन कंपनी जो insurance कंपनीज क्या करती हैं, वो एक एवरेज कॉस्टिंग निकालती हैं बेड के हिसाब से, ज्योग्राफी के हिसाब से, हॉस्पिटल के इंफ्रा के हिसाब से, वो एक एवरेज कॉस्टिंग निकालती हैं हर ट्रीटमेंट की। तो उनको यदि लगता है कि थर्टी बेडेड हॉस्पिटल में जो एक एवरेज ट्रीटमेंट कॉस्ट है कैटरेक्ट की वो पच्चीस से तीस हज़ार है, तो आपको रीइंबर्समेंट के बाद जो आपका क्लेम सेटल होगा वो पच्चीस से तीस हज़ार ही होगा, वो आपको एक्चुअल्स जो है आपके फोर्टी थाउजेंड वो आपको पे नहीं होगा। तो इसलिए मैंने दो कंडीशन डिस्कस की हैं क्योंकि यहाँ पे बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न रहता है। अब हम आते हैं लास्ट सेगमेंट पर कि क्या ये पॉलिसी एक best health insurance policy है। दोस्तों, यदि इसके एडवांटेज को हम देखें कि इसमें पाँच लाख सम इंश्योर्ड के बाद कोई रूम रेंट कैपिंग नहीं है, ये फर्टिलिटी ट्रीटमेंट के लिए एआरटी भी प्रोवाइड करती है, पॉलिसी में बोनस की फैसिलिटी भी है यदि आपका क्लेम फ्री ईयर जाता है तो, को पेमेंट भी इसमें सिक्सटी वन ईयर के बाद ही है। तो इन सब फैक्टर्स को यदि मैं देखूं और उसको डिसएडवांटेज से कंपेयर करूं तो मुझे ओवरऑल ये एक बहुत अच्छी पॉलिसी लगती है। लेकिन फिर भी मैं कहूँगा कि आप ये health insurance policy लेने से पहले आप दूसरी insurance कंपनी की सेम health insurance policy से कंपेयर करें, केवल प्रीमियम ही कंपेयर ना करें, उसकी कंडीशंस को भी कंपेयर करें।
तो दोस्तों इस सब के बाद मैं यहाँ इस वीडियो को फिनिश करूँगा। काफ़ी लंबी वीडियो हो गई है और उसके बाद मैंने ओवरऑल सब कुछ कवर करने की कोशिश की है। यदि इसके बाद भी आपकी कोई क्वेरी रहती है तो आप प्लीज़ कमेंट में ज़रूर लिखिए और आपसे रिक्वेस्ट है कि यदि आपको वीडियो पसंद आई है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, बेल बटन दबाइए। Thank you.